जय हिंद दोस्तों। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों जो मेरा आज का वीडियो है ये है डिफेंस पेंशनर पे। दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए लास्ट तक देखिएगा दोस्तों ये वीडियो। दोस्तों जैसा आपको पता है कि अगर आप अपनी pension से रिलेटेड कुछ जानना चाहते हैं या आप कुछ करेक्शन करवाना चाहते हैं, मोबाइल नंबर, ईमेल, कुछ भी चीज़ आप अपडेट कराना चाहते हैं pension से रिलेटेड, तो आप अपने Record Office से कॉन्टैक्ट करते हैं। तो सबसे बड़ी समस्या ये होती है पेंशनरों के लिए कि Record Office कोई भी रिप्लाई नहीं देता। हम Record Office तक कैसे पहुंचे, ये पेंशनरों का सवाल है। कई का Record Office बहुत दूर रहता है, कई पेंशनरों का Record Office इतना दूर रहता है कि जो पेंशनर है वो वहां पे जा ही नहीं सकता। और कई पेंशनरों के पास तो Record Office का मोबाइल नंबर है, फ़ोन नंबर है, लेकिन वो फ़ोन नहीं उठाते Record Office वाले। कई पेंशनरों को वो सूटेबल आंसर नहीं देते। दोस्तों जो डिफेंस पेंशनर है वो बहुत परेशान रहते हैं कि हम अपने Record Office तक कैसे पहुंचे, ना ही वो फ़ोन उठाते हैं और हमारा जो Record Office है वो इतनी दूर है कि हम वहाँ पे नहीं पहुँच सकते, जिससे बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता है डिफेंस पेंशनरों को। तो दोस्तों ये मैंने पता लगाने की कोशिश करी है PCDA से, क्या इसका कोई हल है कि जो पेंशनर है वो सही टाइम पर Record Office तक पहुंच पाए या अपने समस्याओं का समाधान कर पाए वो Record Office के थ्रू, जिससे जो Record Office है वो जल्दी से जल्दी इनका समाधान कर सके पेंशनरों की समस्याओं का। तो दोस्तों मैंने PCDA से बात करी इस पर कि इसका कोई समस्या का कोई हल है, तो आप वो ऑडियो सुनिए दोस्तों जो मैंने PCDA से बात करी Record Office के कॉन्टैक्ट के बारे में कि किस तरीके से Record Office तक पहुंचा जा सकता है। तो आप ये ऑडियो सुनिए दोस्तों।
तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि जैसे हम अपने Record Office Contact करना चाहते हैं ना, तो हम वो नहीं कर पाते, ना ही हमें उनका कोई फोन नंबर पता है, खाली हम एड्रेस पता है कि हमें, लेकिन इतनी दूर हम रहते हैं कि हम वहाँ जा नहीं सकते।
हाँ,
हम अपनी pension से रिलेटेड कुछ चीजें जानना चाहते हैं, तो जो पेंशनर है वो अपने Record Office से कैसे कांटेक्ट कर पाए सीधा कि उन्हें कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि इतनी दूर तो मुश्किल हो जाता है ना वहाँ जाना।
ओके
तो ये हम पूछना चाहते
सर, देखिए कांटेक्ट हमारे पास जो भी कांटेक्ट नंबर होता है आपके Record Office का, वो हम यहाँ से आपको दे देते हैं। अब वो कांटेक्ट नंबर लगता है नहीं लगता है, इसके बारे में हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होती कि वो लगता भी है कि नहीं लगता है।
हैं। जी
कई बार कई pensioners की कॉल शिकायत ये रहती है कि हम कॉल करते हैं वो उठाते नहीं है।
जी।
अब सर अगर वो फोन नहीं उठाते तो उसमें हमारी क्या गलती है? हमारे एंड से तो उनका कोई भी टाई अप या लिंकअप वगैरह कुछ भी नहीं है।
नहीं, कौन नहीं उठाता Record office?
Record office के एंड से फोन कभी कभी कई सारे pensioners का होता है कि वो फोन नहीं रिसीव करते हैं।
अच्छा, तो मतलब बहुत सारे पेंशनर उन्हें कॉल करते हैं लेकिन वो कर नहीं पाते, सबका अटेंड।
बहुत सारे pensioners, जी देखिए, जिन, जिन pensioners को प्रॉब्लम आती है और हम उनसे अगर बोलते हैं कि सर आप अपने Record Office से बात कर लीजिए, ठीक है, तो वो कहते हैं कि सर हम कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं तो हो नहीं पाता है।
जी।
कांटेक्ट हो भी गया, मतलब कॉल कॉल चली भी गई तो उनके एंड से रिसीव नहीं होता है।
हाँ हाँ।
ये दिक्कत है सर।
नहीं तो इसका क्या सोल्यूशन है कि कई पेंशनर ना बहुत परेशान रहते हैं कि उन्हें अपनी pension से रिलेटेड कुछ पूछना है, Record Office में कोई चीज अपडेट करानी है, तो अब इतनी दूर तो वो जा नहीं सकते और फोन वो उठाते नहीं, तो उसका क्या सोल्यूशन हो सकता है, बता सकते हैं कि?
सोल्यूशन यही कि आप उनके पर्टिकुलर जो Record Office के जो हायर अथॉरिटीज होती हैं उनसे कांटेक्ट करिए, उनसे उनसे बात करिए कि ये pensioners जब इनके पास कॉल करते हैं तो ये रिस्पांस नहीं करते, उनको प्रॉपर प्रॉपर रिस्पांस नहीं देते हैं। जैसे हम जैसे आपने यहाँ पे कॉल किया तो हम आपको यहाँ से प्रॉपर रिस्पांस देते हैं, आपका जो भी इश्यू होता है हम आपसे आपका इश्यू को सुनते हैं, उसको रिजॉल्व करते हैं, सोल्यूशन बताते हैं।
जी जी जी
तो उसी तरह उनका भी वो काम होता है, वो भी उनको भी करना चाहिए जो वो नहीं करते हैं। तो फिर तो आप उनके पर, जो पर्टिकुलर जो Record Office का जो ऑफिस होता है या उनके जो हायर अथॉरिटीज होते हैं, तो उस, इसके लिए तो आप उनको ही आप कांटेक्ट करके आप ये चीज बोल सकते हैं कि ऐसा इश्यू है।
अच्छा, तो इस मतलब उनकी कंप्लेन कर सकते हैं कि हायर अथॉरिटी की।
हाँ, आप उनकी कंप्लेन कर सकते हैं बिल्कुल सर, क्योंकि इधर भी कोरोना के बाद से भी ये हो गया है कि वो कई लोग Record Office जाते भी हैं तो उन्हें अंदर एंट्री नहीं मिलती है, वो बाहर से ही अपना डॉक्यूमेंट वगैरह जो भी है वो दे देते हैं और दे के बेचारा उनको वापस आ जाना पड़ता है।
अच्छा, हाँ
अब गेट पे ही दे दिया, अब वो गेट से अंदर गया नहीं गया, कहाँ गया, उसके बारे में उनकी कोई भी इंफॉर्मेशन उनको नहीं मिल पाती है।
हाँ, अच्छा, तो इस वजह से पेंशनर बहुत परेशान रहता है।
इसमें पेंशनर बहुत परेशान होते हैं। एटलीस्ट Record Office के एंड से वो बोलते हैं कि जब तक हम जब तक हम वहाँ पे मतलब अपने ऑफिस में रहते हैं तो Record Office से जो भी काम वगैरह होता है तो वो अपना करवा लेते हैं।
हाँ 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 हाँ
लेकिन एक बार वो रिटायरमेंट होने के बाद जब वो बाहर आए, मतलब रिटायर हो गए एंड then उसके बाद वो कांटेक्ट करते हैं अपने Record Office में, तो उनके लिए काफी मुश्किल है।
हाँ हाँ,
एक पेंशनर ने तो मुझसे ये भी कह ये भी तक कह दिया कि सर एक बार भगवान से मिलना आसान है, भगवान से मिला मिला जा सकता है, लेकिन Record Office से कांटेक्ट करना बहुत मुश्किल है।
अच्छा, हाँ। <laughs> हाँ। <laughs> ये ये आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि कई पेंशनर फोन करते हैं ना तो कहते हैं कि हम PCDA से तो इंफॉर्मेशन ले लेते हैं, वो कॉल भी कई बार अटेंड कर लेते हैं, हैवी रश रहता है कॉल का, लेकिन अटेंड कर लेते हैं, लेकिन रिकॉर्ड ऑफिस तो बिल्कुल भी ना सुनता है ना कुछ भी, मतलब रिस्पॉन्स नहीं आता pension से रिलेटेड।
उन्होंने यहाँ तक कह दिया सर। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। देखिए
आप पूछना चाहें।
जी, हमारे हमारे एंड से देखिए सर, जो भी पॉसिबल जो भी पॉसिबल सोल्यूशन होता है हम वो सारी चीजें उनको बताते हैं, उनकी हेल्प करते हैं।
हाँ जी,
हमारे एंड से जो भी जो भी मतलब चीजें हमसे वो पूछते हैं, उनकी जो भी क्वेरी होती है, हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम उनको हर तरीके से उनके आंसर्स का, उनके क्वेश्चंस का आंसर हम कर सकें, उनको जवाब हम दे सकें।
हाँ हाँ जी
लेकिन जब बात आती है कोई चीज अपडेशन की जो उनके सिर्फ Record Office के एंड से ही हो सकता है, और जब हम उनसे बोलते हैं कि आप अपने Record Office से कांटेक्ट कर लीजिए, तब वहां उनके साथ ये प्रॉब्लम आती है कि कभी कभी उनको कांटेक्ट नहीं हो पाता है।
जी हाँ। अच्छा, जैसे कोई जैसे पेंशनर कोई रिटायर हुआ है तो तो जो Record Office का जो नंबर है वो पेंशनर को मिल जाता है?
जी हाँ सर, हमारे पास होता है तो हम यहाँ से उनको कॉन्टेक्ट नंबर दे देते हैं। हमारे पास जो भी कॉन्टेक्ट नंबर है वो हम उन्हें प्रोवाइड कर देते हैं।
अच्छा, अभी भी आपके पास कॉन्टेक्ट नंबर है Record Office के? अगर कोई पेंशनर चाहे तो वो आपसे लेके उनसे कॉन्टेक्ट कर सकता है?
हाँ बिल्कुल सर, मैं बिल्कुल दे सकता हूँ, हमारे पास है।
अच्छा अच्छा, अगर किसी के पास जैसे पेंशनर के पास Record Office का नंबर नहीं है, वो कॉन्टेक्ट करना चाहता है, तो वो आपसे लेके उनसे कॉन्टेक्ट कर सकता है?
बिल्कुल सर, वो यहाँ पे कॉल करके वहाँ का यहाँ अपने Record Office का कॉन्टेक्ट नंबर लेके वो वहाँ पे कॉन्टेक्ट कर सकता है।
अच्छा, तो ये एक ये क्योंकि इंटरनेट पे तो अवेलेबल नहीं है ना नंबर Record Office के।
गूगल सर्च कर सकते हैं सर, गूगल पे अगर मिल जाएगा तो ठीक है, अदरवाइज आप यहाँ कॉल कर लीजिए, यहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी।
ठीक है, तो एक ये सोल्यूशन ये, हाँ जी,
आपके रिकॉर्ड आपके Record Office और आपका जो बैंक होता है, मीन्स जो आपका P D A या सी पी पी सी का जो होता है, सी पी पी सी होता है, उनका कॉन्टेक्ट नंबर आप यहाँ से ले सकते हैं, आपको यहाँ से मिल जाएगा।
हाँ हाँ हाँ, तो मतलब आप प्रोवाइड करवा देंगे, फिर हम डायरेक्ट रिकॉर्ड ऑफिस से बात कर सकते हैं,
जी हम हाँ जी हम यहाँ से प्रोवाइड कर देंगे, फिर आप अपना आप कांटेक्ट कर लीजिए। नंबर लग गया उठ गया तो बेस्ट है, अदरवाइज सर फिर आप
नहीं तो फिर या तो फिर खुद खुद ही जाए वहाँ पे बात करने रिकॉर्ड,
जी फिर आपको फिर फिजिकली आपको जाना पड़ेगा सर, लास्ट ऑप्शन वही फिजिकली आपको जाना पड़ेगा।
क्योंकि क्योंकि अभी जो पेंशनर की है ना वो ये दिक्कत आ रही है कि वो अपने Record Office से कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, काफी दिक्कत महसूस करते हैं वो। तो एक ऑप्शन यही है कि आपके थ्रू वो नंबर ले लें, फिर वो कांटेक्ट कर सकते हैं,
बिल्कुल सर जी जी बिल्कुल सर।
है ना? अच्छा, एक और चीज मैं जानना चाहता हूँ आपसे
जी बताइए सर।
कि जैसे ये sparsh है, शायद मैंने कल आपसे शायद बात करी होगी।
जी आ, कल नहीं, I think आप आपकी मेरी आज ही बात हुई है शायद।
अच्छा, शायद मेरे को आवाज शायद कोई दूसरे होंगे फिर वो, चलिए कोई नहीं।
ओके
कि जैसे sparsh है ना, sparsh के थ्रू हम Record Office से कांटेक्ट कर सकते हैं क्या? उसमें प्रोवाइड होगा नंबर sparsh में अगर हमें?
नहीं, sparsh पे नहीं, sparsh के थ्रू आप Record Office से बात मतलब कांटेक्ट नहीं कर सकते सर आप।
अच्छा, उनके थ्रू यूजर नेम और I D ले सकते हैं, पासवर्ड।
उनके थ्रू भी आपको यूजर आईडी पासवर्ड नहीं ले सकते सर। यूजर आईडी और पासवर्ड देखिए sparsh की एंड से जाता है, मतलब यहाँ PCDA में जो sparsh है वो है ऑफिस है, उनके एंड से ये मैसेज जाता है, ठीक है
हाँ, अच्छा, जो मतलब मेन PCDA sparsh जो काम कर रहा है उसके थ्रू ही जाएगा मैसेज सब पे।
जी जी मैसेज उसी के थ्रू ही जाएगा। Record Office से होता क्या है कि Record Office, आपका जो Record Office है उनके पास मास्टर डेटा होता है, आपके आपके डॉक्यूमेंट, आपका जो भी रिकॉर्ड है उसका मास्टर डेटा होता है।
हाँ हाँ
तो आप अपने मान लीजिए आप sparsh पे आ गए हैं और sparsh के थ्रू आप कोई भी चेंजेस करते हैं तो कुछ कुछ चेंजेस आपके ऐसे हैं जो एट अ टाइम मतलब वो तुरंत हो जाएंगे चेंजेस, और कुछ चेंजेस ऐसे हैं जो आपको वो ऑथराइजेशन के लिए आपके Record Office के एंड तक लेके एंड तक जाएगा।
हाँ हाँ, ठीक है
मीन्स पहले वो Record Office उसे वेरीफाई करेगा एंड then फिर वो आपका अपडेट हो पाएगा। ये चीज है सर।
ठीक है ठीक है, बस खाली वहाँ पे फोन नंबर और ईमेल अपडेट कराने के लिए Record Office जा सकते
तो जैसे हाँ, आपको अगर अगर आप sparsh पे आ गए हैं और आपका मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी दोनों ही अपडेट नहीं है, ठीक है, तो उस केस में आपको अपने Record Office से कांटेक्ट करना ही होगा आपको, क्योंकि जो नहीं बैंक से हाँ बैंक से बैंक से तो फिर आपका वो पूरा वही खत्म हो गया ना सर।
हैं। हाँ हाँ, ठीक है। और बैंक से तो फिर कांटेक्ट करने की जरूरत नहीं है ना, वो तो फिर खत्म हो जाएगा जब।
अब बैंक से आपका कोई भी चीजें नहीं रह जाएंगी, आपको बैंक जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपका सारा जो प्रोसेस वो sparsh के थ्रू आ गया है।
हाँ हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है।
ठीक है, तो लास्ट ऑप्शन
बस एक यही क्वेश्चन था कि एक बस ये Record Office का था कि जो पेंशनर थे वो Record Office से कांटेक्ट नहीं कर पा रहे थे, तो यही आपने सोल्यूशन बताया कि आपके थ्रू नंबर लेके उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं।
जी, हमारे थ्रू नंबर लेके कांटेक्ट कर सकते हैं। और और अगर आप अपने अपने आपके जो हायर अथॉरिटीज हैं वो एक बार अगर इस बारे में मतलब वो चर्चा करें कि Record Office से मतलब ये शिकायतें काफ़ी आ रही हैं कि फ़ोन नहीं पिक होता है, तो वहीं से ये रिजॉल्व किया जा सकता है फिर आपके।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है। और और आपके पास जितने भी सारे Record Office है सबके नंबर रहते हैं ना कॉन्टैक्ट के?
ठीक है सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल। हमारे पास जितने भी Record Office है उस तरीके कॉन्टैक्ट नंबर हमारे पास है।
ठीक है ठीक है, thank you so much.
Welcome sir. और कोई जानकारी सर?
नहीं, thank you thank you.
Welcome sir. Pension call centre में कॉल करने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद सर।
दोस्तों आपने ये ऑडियो सुना होगा दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपकी कुछ ना कुछ समस्याओं का हल हुआ होगा। अगर इससे भी रिलेटेड आपकी समस्याओं का हल नहीं होता तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, तो मैं इससे और आगे बढ़कर आपकी प्रॉब्लम को सुन सकता हूं और समस्या सुलझाने की कोशिश कर सकता हूं। दोस्तों दोस्तों अगर इस वीडियो के माध्यम से आपकी कुछ एक परसेंट, दो परसेंट या फाइव परसेंट भी आपकी समस्या सुलझती है तो मेरे को बहुत खुशी होगी। इससे रिलेटेड आपको कुछ और पूछना है तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें दोस्तों, क्योंकि दोस्तों मैं छोटी सी छोटी समस्याओं को ख़त्म करने का काम करता हूं कि किसी ना किसी तरीके से जो डिफेंस पेंशनर हैं उनकी छोटी सी छोटी समस्याओं को मैं सुन सकूं, उसको हल कर सकूं। भले मुझे PCDA का सहारा लेना पड़े, भले मुझे Record Office का सहारा लेना पड़े, भले ही मुझे एक्स सर्विसमैन जो और भी हैं पेंशनर उनका सहारा लेना पड़े, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों की मदद करना चाहता हूं। तो दोस्तों अगर इससे रिलेटेड कुछ चीज़ आपको पूछनी है या आपकी समस्या और भी है कोई और, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए दोस्तों। Thank you very much.